नमस्कार, मैं हूं देवेंद्र, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी चंडीगढ़। किसान आंदोलन की चर्चा आज प्रदेश नहीं, देश नहीं, बल्कि पूरी दुनिया में है। किसान अपनी मांगों को लेकर, तीन कृषि कानूनों को रद्द करने को लेकर लगातार सरकार के सामने मांग रख रहे हैं कि अगर कृषि कानूनों को निरस्त किया जाएगा, इनको रद्द किया जाएगा, तभी वे वापस लौटेंगे, जो दिल्ली बॉर्डर पर लगातार पच्चीस जनव पच्चीस नवंबर से वहां पर डटे हुए हैं। अब इसी को लेकर एक निर्दलीय विधायक सोमवीर सांगवान ने अपने चेयरमैन पद से इस्तीफा दे दिया, सरकार से समर्थन वापस ले लिया। लेकिन कुछ निर्दलीय विधायक हैं जो अभी भी सरकार को समर्थन उन्होंने दिया हुआ है, लेकिन किसानों के मुद्दे पर वो आज एक हुए और निर्दलीय विधायक रणधीर गोलन के निवास स्थान पर उन्होंने मुलाकात की। क्या कुछ मुलाकात में रहा किसानों के आंदोलन को लेकर, किसानों के मुद्दे को लेकर, क्या कुछ वे सोचते हैं, आगे की क्या रणनीति है, इसी पर बात करेंगे। मेरे साथ कुछ निर्दलीय विधायक हैं, आइए उनसे बात करते हैं। निर्दलीय विधायक नैनपाल रावत, निर्दलीय विधायक रणधीर गोलन और धर्मपाल गोंदर मेरे साथ हैं। रावत जी, मैं सबसे पहले आपसे शुरुआत करूंगा। आज जो मुलाकात आपने की है, इसमें क्या कुछ आपका एजेंडा था, किस तरीके की मुलाकात जो है निर्दलीय विधायकों ने की?
देखिए, आज की जो मुलाकात और बैठक है वो कोई विशेष बात को लेकर नहीं। आज एक लंच हमारे माननीय श्री रणधीर गोलन जी जो विधायक हैं पूंडरी से, उन्होंने लंच का प्रस्ताव रखा था। तो लंच के लिए आज हम पांचों विधायक निर्दलीय और छठे जजपा से जोगीराम सिहाग जी भी बाई चांस आ गए थे। तो हम सभी छहों ने बैठ कर के लंच किया और किसानों से मुद्दे, किसानों के मुद्दे से लेकर अन्य राजनीतिक विषयों पर भी चर्चा की।
आप पांच निर्दलीय विधायक थे, बलराज कुंडू नहीं थे आपके साथ, किसी तरीके का कोई आ, उन तक मैसेज नहीं पहुंचा पाए या फिर वो आपके साथ अब नहीं बैठते?
देखिए, हम पांच विधायक ही पहले थे जो हम केवल साथ चलते हैं और बलराज कुंडू जी का जो अपना अलग एक नज़रिया है, अलग तरह की राजनीति है, वो उस तरीके से करते हैं। लेकिन हम पांच विधायक हर समय हर जगह साथ होते हैं और कोई बात होती है तो उसको बराबर शेयर करते हैं।
किसानों के आंदोलन पर आपका निजी स्टैंड क्या है?
देखिए, किसानों के आंदोलन पर मेरा निजी स्टैंड ये है, मैं बता दूं कि इस देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी, प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय मनोहर लाल जी कभी भी किसी कीमत पर, चाहे किसान हो या अन्य कोई वर्ग हो, उनके लिए केवल हित की लड़ाई लड़ते हैं। कभी भी किसी का अहित ये दोनों सरकारें नहीं करती हैं। और मैं समझता हूं कि जिस प्रकार से 2022 तक किसान की आय को दोगुना करने का, क्योंकि किसान को अब तक कोई भी सरकार हो वो दबा कुचला समझती रही और उसको और गरीब करती रही, लेकिन मैं समझता हूं कि जब से माननीय मोदी जी की सरकार आई है, मनोहर लाल जी की सरकार आई है, इन दोनों सरकारों का केवल एक ही उद्देश्य है कि किस प्रकार से किसान की आय दोगुनी हो। और मैं समझता हूं कि उसी को लेकर के ये जो तीन बिलों में जो अमेंडमेंट हुआ है, जो तीन बिल लाए गए हैं, ये किसान की आय को दोगुना करने के लिए हैं। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि अगर लगता है कि किसान को इससे नुकसान है, साल में दो साल में पता लग जाएगा, एमएसपी से रेट कम हो रहा है या उनके जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में फार्मिंग फार्मिंग है उसमें कोई नुकसान हो रहा है, तो निस्संदेह और निश्चित तौर पर पहले भी सरकारों ने कई कानून वापस लिए हैं, तो इसको भी कानून को वापस लेना ही चाहिए।
आप सरकार के साथ खड़े हैं या किसानों के साथ खड़े हैं इस पूरे आंदोलन को लेकर, इस पूरे मसले को लेकर?
देखिए, निश्चित तौर पर किसान इस देश का अन्नदाता है, प्रदेश का अन्नदाता है। किसानों के साथ हाँ, केवल मैं नहीं, हमारी सरकारें भी हैं, और जब सरकार कोई निर्णय लेती हैं तो हम सरकार के साथ हैं, जो सरकार का निर्णय है।
जो किसानों का आंदोलन है इसको आप सही मानते हैं या नहीं मानते?
देखिए, मैं किसानों के आंदोलन को इसलिए थोड़ा सा अनुचित मानता हूँ कि जो जैसे पंजाब है और पंजाब से ये जो पंजाब की कांग्रेस सरकार है या पंजाब के लोग हैं वो सबसे पहले बॉर्डर पर पहुँचे, तो मैं समझता हूँ कि अगर किसानों को पंजाब की इतनी चिंता है, पंजाब को किसानों की इतनी चिंता है, तो पहले जो एस वाई एल का जो मुद्दा है इतने समय से पड़ा है, क्या हरियाणा के किसानों को पानी नहीं चाहिए? क्या उनको एस वाई एल का पानी नहीं देना चाहिए? जब माननीय अदालत ने मान लिया और केंद्र सरकार ने मान लिया, और पहले भी इनकी दोनों सेंटर और स्टेट में सरकारें रही हैं, तब ये एस वाई एल का पानी नहीं दे पाए, आज ये पानी दे पाए, तो कि मैं नहीं समझता कि ये किसानों के हित की लड़ाई लड़ रहे हैं। ये केवल एक स्वार्थ की राजनीति है जो इसके पीछे कुछ जो ताकतें हैं, चाहे वो बाहरी हैं चाहे हमारे देश के हैं, वो इसके पीछे लगी हुई हैं और निश्चित तौर पर एक किसान को बरगलाने का काम कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि किसान को इससे नुकसान के अलावा कुछ नहीं है, क्योंकि बहुत समय से जो किसान का टमाटर है, आपके मूली है, गाजर है, इवन अब यूरिया की भी दिक्कत किसान को आने लगी है, क्योंकि ट्रेनें बंद होने से या यातायात प्रभावित होने से किसान की फसलों का नुकसान हो रहा है।
मैं आपके पास आऊँगा। गोलन साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा, जो किसानों का आंदोलन है इसको आप किस तरीके से देखते हैं, इसको सही मानते हैं या नहीं मानते?
जहाँ तक किसानों के आंदोलन की बात है, मैं भी एक किसान वर्ग से आता हूँ। जब किसान ये चाहता है कि हमें एमएसपी दे दो और हमारे लिए आय की बजाय हम जिस प्रकार से अब ऐसे रहना चाहते हैं, तो मेरा तो आपके चैनल के माध्यम से माननीय प्रधानमंत्री जी से यही कहना है, जब किसान इतनी ठंड में अपना घर बार छोड़ के 20 दिन से वहाँ बैठा है, तो देश के प्रधानमंत्री जी को भी किसानों की बात सुननी चाहिए। और मैं किसानों के साथ पूरी तरह से हूँ, कोई दिक्कत नहीं किसी प्रकार की भी। किसान इस देश का अन्नदाता है और इसे 135 करोड़ जनता की जो पेट भरने का काम करता है वो किसान वर्ग ही करता है। और किसानों के किसी प्रकार का अगर उनको लग रहा है अभी इससे नुकसान है, तो सरकार को किसानों की बात माननी चाहिए किसी प्रकार की।
आप सभी निर्दलीय विधायक आज इकट्ठा हुए थे, सभी नहीं, पांच निर्दलीय विधायक थे आप। नैनपाल रावत कह रहे हैं कि जो ये किसान आंदोलन है वो तो राजनीति से प्रेरित है, इसमें तो राजनीति हो रही है। आप किस तरीके से देखते हैं, ये किसानों का आंदोलन है, राजनीतिक आंदोलन है?
नहीं, जहाँ तक अपने अपने अलग अलग विचार हैं। जहाँ तक इकट्ठे होने की बात है, हम पहले भी इकट्ठे होते रहते हैं और हमने आज मेरे घर पर दोपहर का खाना खाने की योजना अचानक बन गई थी, हम इकट्ठे हो गए पाँच छः भाई। और जहाँ तक किसान की बात है, अपने अपने अलग अलग मत हो सकता है। राजनीति लोग भी इसमें लगे हुए हैं। राजनीतिक लोगों का तो इसलिए ये हो गया क्योंकि जो विपक्ष है, पूरे देश का जो विपक्ष है, जो बीजेपी के खिलाफ है, वो सारा किसानों के साथ खड़ा हो गया। तो इससे ये लगता है कि भी राजनीतिक लोग इसको कर रहे हैं, लेकिन शुरुआत तो किसान ने की है। और जब किसान को किसी प्रकार की दिक्कत है तभी उसको इतनी ठंड में अपना घर बार छोड़ के वहाँ बैठना पड़ रहा है। तो इसलिए मेरा तो बार बार सरकार से, ये केंद्र सरकार का विषय है, हरियाणा सरकार का विषय नहीं है, और केंद्र सरकार को किसानों की बात मांगनी चाहिए। हमारी तो यही आपके चैनल के माध्यम से माननीय प्रधानमंत्री जी से निवेदन है, आग्रह है।
आप किसानों की बात मानने का आग्रह प्रधानमंत्री से कर रहे हैं, इसके लिए क्या आप मुख्यमंत्री से बात करेंगे, राज्यपाल को बात कहेंगे, अपने ऊपर किसी तक बात पहुंचाएंगे?
आज हम माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी से भी मिलने का अभी कार्यक्रम हमारा, और हम चार विधायक अभी माननीय मुख्यमंत्री जी से भी इस विषय पर चर्चा करेंगे। और माननीय मुख्यमंत्री जी का जब भी टेलीफोन पे बात होती है तो माननीय मुख्यमंत्री जी भी यही कहते हैं किसानों के बारे में अच्छा सोचा जाएगा, किसान हमारा अन्नदाता है, किसान कोई दूसरे लोग थोड़ी है, वो भी हमारे भाई हैं। तो मुख्यमंत्री जी का भी किसानों के प्रति नरम रवैया है, ऐसी बात नहीं भी किसानों के खिलाफ है।
धर्मपाल जी, जिस तरीके से आपने समर्थन का पहले ही कह दिया था कि खुलकर आपने जो समर्थन किया, उससे पहले निर्दलीय विधायक ही हैं सोमवीर सांगवान, उन्होंने चेयरमैन पद त्याग दिया और सरकार से समर्थन भी वापस ले लिया। आप खुलकर साथ आए थे, क्या आप सरकार के भी साथ हैं?
देखिए, किसान देश का अन्नदाता है और जो सरकार की तरफ से है भी हम किसानों की आय दुगनी करेंगे। यदि किसानों की आय दुगनी कर रही है तो सरकार किसानों को वो सुख सुविधा सारी मिले, उनके हित की बात हो, तो किसान आय दुगनी से भी तीन गुना कर सकते हैं। हर सुविधा मिलनी चाहिए। और किसान जो आज मेरा ख्याल अठारहवां दिन है, बीसवां दिन है, तो वो इतनी तख्त कड़ी
बीसवां दिन सर्दी में,
सर्दी में वहाँ बैठे हैं, बच्चे भी छोड़ रखे हैं, उनके पशु भी हैं, दिक्कत तो उनको आ ही रही है।
बिल्कुल।
और इतने दिन हो गए, मेरे तो माननीय मुख्यमंत्री तक ही हमारी पहुंच है। माननीय मुख्यमंत्री के माध्यम से निवेदन है भी माननीय प्रधानमंत्री जी से बात करें और किसानों की बात सुने, जो उसमें त्रुटि है उसको दूर करें। मेरा तो यही निवेदन है।
मुख्यमंत्री से आप जरूर निवेदन करेंगे, जिस तरीके से सरकार का अब तक का किसानों के प्रति रवैया रहा है, लगातार बातचीत चल रही है, अगर किसान आपको कहें, आपके एरिया के या अलग किसान, कि सरकार हमारी बात नहीं मान रही, तो आप सरकार के साथ क्यों खड़े हैं, आप क्या फैसला लेंगे?
देखिए, सरकार तो आनी जानी चीज़ है, पार्टी ने हमें टिकट नहीं दिया किसी ने, हमें छत्तीस बरादरी ने बनाया, उसमें किसान भी है, मजदूर भी है, जवानों के भी हमारे बाई पोस्ट वोट आए हैं, हम उनके साथ हैं।
अगर जनता कहती है कि आप सरकार का साथ ना दें तो आप छोड़ने को तैयार हैं।
जनता हमारी जो है ना, जनता जनार्दन है, भगवान के रूप में मानते हैं हम उनको। जो हमारी जनता फैसला लेगी, जो रिजाइन की कहेगी, समर्थन वापस की कहेगी, तो हम जनता के कहने पे चलेंगे।
धर्मपाल गोंदर कह रहे हैं कि अगर जनता कहती है तो समर्थन वापस भी ले सकते हैं और जो है चेयरमैन पद भी त्याग सकते हैं और इस्तीफा भी दे सकते हैं। आपके क्या विचार हैं?
छत्ती बरादरी ने विधायक बनाए और छत्ती बरादरी जो निर्णय लेगी वो तो मानना पड़ेगा। हम किसी दल के तो नहीं है, हम तो आज़ाद पार्टी है।
अच्छा, सोमवीर सांगवान ने जो फैसला लिया चेयरमैन पद वापस लेना और जो है समर्थन वापस लेना, किस तरीके से देखते हैं आप उस फैसले को?
जहाँ तक सोमवीर सांगवान जी की बात है, वो सांगवान खाप के अध्यक्ष हैं और उनकी खाप ने निर्णय लिया कि आप या तो खाप के प्रधान रहो या चेयरमैन रहो, तो उसने चेयरमैनी की बजाय अपनी खाप को महत्व दिया और उस नाते नहीं, उनका अपना निर्णय है, ठीक है, अपने भाईचारे का बात तो माननी पड़ेगी।
तो ठीक किया।
उन्होंने विधायक बनाया खाप ने उसको, तो इसलिए खाप की बात तो उसने माननी पड़ेगी।
एक रावत जी, मैं आपसे जानना चाहूँगा, जिस तरीके से आप लोगों ने भी समर्थन दे रखा है, जजपा के विधायकों ने भी समर्थन दे रखा है, दस विधायक हैं, लगातार जो किसान हैं वो ये मांग कर रहे हैं कि दुष्यंत चौटाला उप मुख्यमंत्री हैं, सरकार के साथ खड़े हैं, उनको सरकार के साथ नहीं खड़ा होना चाहिए, हमारे साथ आकर खड़ा हो जाना चाहिए, क्योंकि सरकार जो है फैसला उनके हित में नहीं ले रही है। आप किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, एमएलए या कोई एमपी या कोई अन्य जो भी पदों पर चुनाव होते हैं, निश्चित तौर पर जनता जनार्दन बनाती है और सरकारें जनता के हित के लिए बनती हैं। हम भी जनता की भलाई के लिए सरकार के साथ खड़े हैं और जिस दिन ऐसा लगेगा कि जनता को तकलीफ़ होने लगी है या किसान को तकलीफ़ होने लगी है, उस दिन निश्चित तौर पर हम जनता के साथ ही खड़े होंगे, इसमें कोई बात ही नहीं है। और रही बात जजपा या जजपा के किसी के जो ना वो मांगने की भाई समर्थन वापस लो, फलाना करो, तो कुछ लोगों की यही केवल एक किसानों से मतलब नहीं है उन्हें, उन्हें केवल हरियाणा सरकार से मतलब है कि किसी तरह से हरियाणा सरकार जो कमज़ोर हो जाए, सरकार गिर जाए और वो लोग अपनी रोटी सेकने में कामयाब हो जाएं। तो मैं उन लोगों को बता देना चाहता हूँ, हरियाणा सरकार निश्चित तौर पर पूरी तरह पाँच साल चलेगी। ये किसानों का मुद्दा है, केंद्र सरकार का मुद्दा है और निश्चित तौर पर किसानों का मुद्दा सुलटना चाहिए, किसानों के हक में जो चीज़ हो वो होनी चाहिए। लेकिन जो लोग इस तरह के ख्वाब देख रहे हैं कि हम इसको अब समर्थन वापस करा दिया, इसका करा दिया और हम सरकार को गिरा लेंगे, तो निश्चित तौर पर वो केवल ख्वाब है और ख्वाब ही रह जाएगा। सरकार मनोहर लाल जी की पूरे पाँच साल चलेगी।
जिस तरीके की बातें चल रही थी कि सरकार तो गिर जाएगी, सोशल मीडिया पे भी काफ़ी चल रहा था, उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला करीबन दस बारह दिन के आसपास उनका कोई बयान नहीं आया, किस तरीके से देखते हैं आप, इतने दिन तक उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने कोई बयान ही नहीं दिया और किसान, हरियाणा के किसान, पंजाब के किसान दिल्ली बॉर्डर पर बैठे हैं, वाटर कैनन का इस्तेमाल उनके ऊपर किया गया।
देखिए, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि ये जो किसानों के आंदोलन की शुरुआत है ये पंजाब से हुई और पंजाब के किसान या पंजाब के लोग जो कांग्रेस के प्रायोजित थे, जो भेजे गए थे, वो लोग सबसे पहले बॉर्डर पर पहुँचे। तो मैं पहले भी आपसे कहा है कि अगर किसानों की चिंता पंजाब की सरकार या पंजाब को है तो हरियाणा के जो एस वाई एल का जो पानी है उसको देने के लिए वो आज तक क्यों राजी ना हुए? कितने समय से जब केंद्र सरकार ने भी बहुत आग्रह कर लिया, माननीय अदालत ने आदेश कर दिए, उसके बावजूद वो अपने पानी ना देने पड़े गए। तो उस समय क्या हरियाणा के किसान उनको याद नहीं आते? क्या हरियाणा का किसान किसान नहीं है? और अन्य किसान जो देश के अन्य राज्य हैं उनमें इस आंदोलन का असर क्यों नहीं है? तो मैं समझता हूँ कि केवल और केवल कुछ लोगों की जो ये प्रायोजित हैं उनका मानना केवल हरियाणा सरकार तक सीमित है। हरियाणा सरकार को कमज़ोर करना चाहते हैं, अस्थिर करना चाहते हैं और निश्चित तौर पर ये सरकार पूरे पाँच साल चलेगी, ये अस्थिर नहीं होगी।
दो निर्दलीय विधायक हमारे साथ हैं, उन्होंने कहा कि अगर जनता जनार्दन कहती है कि आप समर्थन वापस ले लो और इस्तीफा दे दो, सरकार के साथ ना रहो, आपका क्या स्टैंड होगा अगर आपसे ही ऐसी जनता जनार्दन बात कहे?
देखिए, अगर जो जनता जनार्दन है और जो वाकई किसान के हित की बात करना चाहती है, तो अगर वो कहेगी तो हम कौन से उनसे दूर हैं? मैंने पहले भी कहा है कि जनता जनार्दन है, जनता हमारी मालिक है, जनता जनता ही किसी को बनाती है, जनता ही हटाती है। तो अगर कोई ऐसी व्यवस्था बनती है, कोई ऐसा समय आता है कि जहां जनता इस तरह की मांग करेगी तो निश्चित तौर पर जनता की बात को माना जाएगा, किसान की बात को माना जाएगा। लेकिन वो किसान असलियत में किसान या हमारे क्षेत्र की जनता तो हो जो इस तरह की बात करे। ये तो केवल वो लोग जो आ, सरकार के साथ खिलवाड़ करना चाहते हैं, सरकार को कमज़ोर करना चाहते हैं, वो आए दिन इस्तीफे मानते हैं, जिनको मांगते हैं, जिनको हमसे कोई लेना देना सरोकार रहा ही नहीं।
दक्षिण हरियाणा में आपका एरिया आता है, किस तरीके का वहाँ पर किसान जो कानून बने हैं, तीन कृषि कानून, इनको लेकर किस तरीके का जो किसानों का रवैया है या किस तरीके से वो इन कानूनों को देख रहे हैं?
देखिए, जहाँ तक मैं मैं भी मेरे टोटल जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो किसान बाहुल्य है, लोकल क्षेत्र है। एक सिंगल जगह से भी कभी किसी किसान भाई ने मुझसे आके ये नहीं कहा कि आप चलिए, या सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार की तादाद में वो इकट्ठे हुए हों। वो कहते हैं, जो मेरे क्षेत्र का किसान है वो ये कहता है कि कृषि जो कानून है वो किसानों के हक में है। एक बार किसानों को इसको जो ना देखना चाहिए कि इस पर क्या इम्प्लीमेंट होता है, क्या इसके सुधार हैं, क्या इसमें बुराई है। और मैं भी यही बात कहता हूँ कि अगर एक साल में मान लीजिए एमएसपी पे हमारे जो फसल नहीं बिकती है, या कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में कोई दिक्कत है, या मंडियों में ले जाने में कोई दिक्कत है, तो जब भी इस कानून से कोई दिक्कत होगी तो ये कौन सी ऐसी चीज़ है जो वापस नहीं जाएगी, साल बाद वापस लेंगे।
आप, आप आपके एरिया से अलग रेस्ट ऑफ हरियाणा है, वहाँ के बहुत सारे किसान जो हैं वो दिल्ली बॉर्डर पर फिलहाल डटे हुए हैं। पहली बात तो मेरी ये है, क्या आप मानते हैं कि हरियाणा के किसान वहाँ पर हैं? क्योंकि कुछ नेता इस बात को मानने को तैयार ही नहीं है कि हरियाणा के नेता वहाँ हैं, और जो लोग वो मांग कर रहे हैं क्या वो गलत कर रहे हैं?
देखिए, किसान हरियाणा में भी रहता है, लेकिन यहाँ भी अन्य विभिन्न पार्टियाँ हैं। मैं नहीं मैं नहीं समझता कि कोई किसान ऐसा हो जो न्यूट्रल होकर वहाँ गया हो। मैं अपने क्षेत्र की बात कहता हूँ कि मेरे यहाँ का आपको पचास आदमी भी वहाँ पे नहीं मिलेगा। और हुए थे थोड़े से आदमी इकट्ठे, वो भी मैं समझता हूँ कि वो भी विपक्षी दल के जो ना प्रायोजित थे। सौ सौ दो सौ की नो, सौ दो सौ की जो ना तादाद में इकट्ठे हुए और दो दिन के बाद ही वो अपने अपने घरों में जाके बैठ गए।
तो आपने समझा लिया।
और जब उनसे चर्चा करते हैं तो वो सीधे बताते हैं कि भाई हम तो जो ना इस तरह चले गए और हम इस किसानों के बिल के हक में हैं।
तो नैनपाल रावत का एरिया के जो किसान हैं वो तो इस बिल के हक में हैं, आपके एरिया में किस तरीके का हाल है?
जहाँ तक मेरे एरिया की बात है, मेरा एरिया जो है शांतिपूर्वक एरिया है। मेरे एरिया में इस प्रकार की कोई ज़्यादा बातें नहीं होती। मेरे एरिया में तो केवल एक ही बात होती है, कौन सा विकास करा, विकास करा। और मैं परमात्मा से डर का कहूँ, मैं एक साल में विकास कराने में सफल होया हूँ।
कृषि कानूनों को लेकर आपके एरिया के किसान क्या कहते हैं? क्या आपके एरिया से भी गए हैं कुछ लोग आंदोलन में?
मेरे मेरे एरिया से भी कुछ लोग गए हैं, पाँच सौ चार सौ लोग गए हैं एरिया से, अलग अलग जैसे किसान यूनियन है तो वो लोग गए भी हैं, लेकिन मेरे से इस किसी ने संपर्क नहीं करा इस विषय में, ना कोई चर्चा हुई इसमें।
आपने समझाने की कोशिश की कि ये कानून जो है वो ठीक है, आप आंदोलन ना करें?
नहीं नहीं, मेरे किसी से इस विषय में चर्चा नहीं हुई। मेरी तो बस एक ही चर्चा होती है, जो किसान आंदोलन कर रहा है, किसान को किसी प्रकार की दिक्कत है, इसकी दिक्कत का समाधान करे केंद्र सरकार। मेरा तो एक ही है भाई, किसान की बात को मानना चाहिए। जब किसान इतनी ठंड में बेचारा मर रहा है, अपने बीवी बच्चे सब कहीं एक एक बाजा बाजा किसान तो ऐसे जिसकी तीन तीन पीढ़ी वहाँ है, बाबा भी है, बेटा भी है, पोता भी है।
रोटेशन वाइज भी।
आज ये जो किसान आंदोलन है एक मूवमेंट बन गया और इस मूवमेंट को ज़्यादा दिन नहीं चलाना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो जाए भी देश में किसी प्रकार का संकट आ जाए। नरेंद्र मोदी जी ने अच्छे काम किए तो आज किसानों की बात भी मान लेनी चाहिए। पहले भी तो हम जो कोई इस प्रकार के अध्यादेश वापस लेते रहे हैं, इसमें भी माननीय प्रधानमंत्री को आपत्ति नहीं होनी चाहिए। किसानों का सहानुभूतिपूर्वक विचार करके उनकी बात को मानते हुए उनको अच्छी तरीके से बात मानकर उनको घर वापस भेजना चाहिए, नाम देकर किसानों को, भाई आपके साथ कोई अन्याय नहीं होगा।
धर्मपाल जी, आपने पहले कह दिया था कि मैं किसानों के साथ खड़ा हूं। क्या आपको ऐसा लगा जो आपने वो बयान दिया कि मैं किसानों के साथ खड़ा हूं, आपको लगा कि किसान जायज मांग कर रहे हैं और कृषि कानून जो हैं वो किसानों के भले के लिए नहीं है?
देखिए, किसान जो अन्नदाता है हमारा, उसको फसल के या अन्न उगाने के बारे में उनको भली भांति पता है। अब कोई दिक्कत आई है उनको तो आज से पहले माननीय प्रधानमंत्री ने कुछ ऐसे निर्णय लिए थे जो बाद में बहुत अच्छे सिद्ध हुए, चाहे उसमें तीन तलाक की हो, चाहे उसमें नोटबंदी की हो। जो नोटबंदी का लगभग पचानवे परसेंट आदमी को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। कुछ पाँच चार परसेंट थे जिनके पास नोट थे, वो दुखी हुए होंगे। आम पचानवे परसेंट जनता को कोई इसका फ़र्क नहीं पड़ा। तो जो निर्णय लिए वो पहले ठीक लिए। इसके लिए वैसे तो ये किसान हित में था, लेकिन किसानों को पता है त्रुटि का, क्या त्रुटि है इसमें। वो जो आंदोलन कर रहे हैं, बहुत बड़ा आंदोलन है इस बार, और काफ़ी दिन हो गए उनको। तो मेरी तो निवेदन है माननीय प्रधानमंत्री जी से, उनसे बैठकर उनको बिठाकर बात करें और जो उनकी दिक्कत है उसको दूर करें।
किसानों के साथ आप जाएंगे वहां पर, जिस तरीके से आंदोलन वो लगातार कर रहे हैं, उनको समझाने, या फिर किसान आप किसान भाइयों आप लोग जायज मांग है आपकी, मैं आपके साथ खड़ा हूं।
देखिए, जिस दिन जनता मेरी कहेगी विधानसभा नीलोखेड़ी से, जिन्होंने मेरे को बनाया, और ग्यारह दिन का इलेक्शन था, ग्यारह दिन में उन्होंने बनाया। मैंने उस दिन कह दिया था हर जगह जहां मेरे प्रचार, चुनाव प्रचार में गया मैं, मैंने उनको कह दिया था भाई मैं तो आपका सेवक हूँ और आप सारे धर्मपाल बनकर ये चुनाव प्रचार करें। जितनी जनता एक छोटे बच्चे से और बुजुर्ग तक, वही मेरे हलके के सारे एमएलए होंगे, मैं आपका सेवक हूँ। आज भी वही स्थिति है, जैसे कहीं मान सम्मान की बात होती है, पगड़ी की बात होती है, तो मैं वहाँ का जो सबसे बड़ा बुजुर्ग है उनके सिर पे ही पगड़ी रखी जाती है। मैं बुजुर्गों का, किसानों का, एक बच्चे से और बुजुर्ग तक उतने सम्मान करता हूँ, जैसे वो कहेंगे मैं वैसे तैयार हूँ।
रावत जी, मैं आपसे जानना चाहूँगा, किसानों को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
मैं किसान भाइयों को केवल एक ही मैसेज देना चाहूँगा कि अगर ये कानून हम लोगों के हित में, हमारे किसानों के हित में ना हुए तो निश्चित तौर पर किसी भी सरकार को कोई कानून ऐसा बनाने की ज़रूरत नहीं है जिससे किसी किसान को या अन्य वर्ग को नुकसान हो। और इस पे साल दो साल इम्प्लीमेंट करके देखना चाहिए क्या हमारी फसल के दाम ठीक मिल रहे हैं, मंडियों में हमारी जो फसल है वो ठीक बिक रही है। जो चीज़ कानून में है अगर उस कानून के तहत किसान को फ़ायदा होता है तो वेल एंड गुड, अन्यथा कोई नुकसान होता है तो सरकार अभी
आज आप ये नहीं मान रहे जो तीन कृषि कानून हैं ये किसानों के फायदे के लिए रहेंगे, इस बात की श्योरिटी तो आपको नहीं है।
जी बिल्कुल श्योरिटी है मुझे। मैं मैं
तो क्या आप किसानों के बीच जाएंगे, किसानों को समझाएंगे कि आपके लिए ये फायदेमंद है, आप ये आंदोलन ना करें?
देखिए, ये केवल एक क्षेत्र का मसला नहीं है। अगर मेरा केवल एक मेरी विधानसभा का मसला होता तो निश्चित तौर पर मैं जाता भी। जैसे पीछे तीन साल से मेरे किसान भाई वहाँ पांच गांव के किसान धरने पर बैठे थे और अब केवल कुछ ही समय में, क्योंकि बीच में कोरोना आ गया था और बहुत जल्द उनकी जितनी मांगें थी उनको मनवाकर माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने उनकी बातें मानी और क्योंकि इससे पहले किसी ने उसके लिए पेन नहीं लिया और मैंने उसको निपटा के वो धरना समाप्त करा दिया। तो इसी प्रकार से अगर मेरा अकेले क्षेत्र का मसला हो तो निश्चित तौर पर मैं उनके बीच भी जाता, अगर जायज़ होता तो उनका साथ देता और अगर कानून जायज़ है।
नाजायज मांग रहे मान रहे हैं आप किसानों के, आप कह रहे हैं कि अगर वो जायज़ होता उनका आंदोलन तो मैं उनके साथ खड़ा होता।
मैं ये कह रहा हूँ कि अगर उनकी मांग जायज़ होती तो वो चीज़ समझा ली जाती। मैं किसान आंदोलन की बात नहीं कर रहा, और किसान आंदोलन की जहाँ तक बात है उसके लिए स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों ही सरकार चिंतित हैं। अगर कोई चीज़ इसमें नुकसानदायक है तो उसको निश्चित तौर पर वापस लिया जाएगा और जो किसान के हित की बात की होगी वही इसमें रखी जाएगी।
जी गोलन साहब, मैं आपसे आखिरी सवाल करना चाहूँगा। जिस तरीके से किसान वहाँ पर आंदोलन कर रहे हैं, क्या आप उनके साथ खड़े होंगे कि आप लोगों की मांग जायज़ है, आप लोग सही तरीके से कर रहे हैं, मैं आप लोगों के साथ खड़ा हूँ?
मैं तो शुरू से, जब से आंदोलन चल रहा तब से किसान के साथ खड़े हूँ, क्योंकि मैंने तो अपने हाथ से हल बाया है, अपने हाथ से बैलों से खेती की हुई है, ट्रैक्टर भी चलाए हैं।
जी।
और किसान आज पूरे देश का किसान, कोई छोटा या बड़ा है, हर किसान कर्जमंद है, कोई किसान की हालात अच्छी नहीं है।
बिल्कुल।
और जब किसान के हालात अच्छी नहीं होती तो किसान को जो तीन अध्यादेश हैं इनसे कुछ ना कुछ दिक्कत है। सरकार किसानों को अध्यादेशों के बारे में सही बताने में सफल नहीं हुई है और इसीलिए आंदोलन की ज़रूरत पड़ी। अगर सरकार पहले समझाने में सक्षम होती तो आज ये आंदोलन नहीं होता।
किसानों को क्या कहना चाहेंगे आखिरी?
मैं किसानों से तो यही अपील करना चाहूँगा कि जो किसानों ने अपनी मांग की है, जो उचित मांग है, जिसका हमसे नुकसान है, हमें सरकार से कहना चाहिए हमारी ये मांग है, इसको इसमें अध्यादेश में नया अध्यादेश लाओ। जैसे एमएसपी की बात है, सरकार कहती है एमएसपी लागू रहेगी, लागू रहेगी, लेकिन मेरा इसमें एक कहना है, सरकार को लिखित में देने में क्या दिक्कत है? कानून बना दो, तीन कानून बनाए, चौथा और बना दो, संसद में पास करा दो, माननीय प्रधानमंत्री भाई एमएसपी लागू कर दी, लेकिन मुँह जुबानी कहने से तो बात नहीं बनती। हम यही कहते हैं सभी मंत्री भी, प्रधानमंत्री भी, हमारे नेता भी, एमएसपी लागू रहेगी, एमएसपी लागू रहेगी, लेकिन किसानों को डर है भी पाँच चार साल के बाद शायद ख़त्म कर दिया। तो जो किसान की पीड़ा है, किसान की पीड़ा को सरकार ने समझना चाहिए और किसान की पीड़ा को समझते हुए उचित फैसला केंद्र की सरकार को लेना चाहिए।
उसको समझो।
और किसान इतनी सर्दी में आज बेहाल है, ऐसा नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल। तो निर्दलीय विधायक तीनों मेरे साथ थे और उन्होंने अपने अपने विचार रखे हैं। जिस तरीके से वो कह रहे हैं कि जो किसानों का आंदोलन है, दो विधायक कह रहे हैं वो बिल्कुल जायज़ है। नैनपाल रावत कह रहे हैं कि किसानों की मांगे तो ठीक हैं, लेकिन उनके एरिया के किसान नहीं हैं, इसलिए वो ना समझाएंगे। और अगर जनता जनार्दन जो है वो कहे कि इस्तीफा दे दो या फिर समर्थन वापस ले लो, तो वो जनता जनार्दन के साथ खड़े हैं। लेकिन तीन कृषि कानूनों को लेकर लगातार हलचलें तेज हैं। मुख्यमंत्री से आज निर्दलीय विधायक मुलाकात करेंगे। चार निर्दलीय विधायक, एक निर्दलीय विधायक पहले ही जो है इस्तीफा दे चुके हैं चेयरमैन पद से और सरकार से समर्थन वापस ले चुके हैं। अब आगे आने वाले वक्त में ये किसान आंदोलन किस तरीके का मोड़ लेता है, ये जरूर देखने वाली बात होगी। मैं हूं देवेंद्र, कैमरा के पीछे मेरे सहयोगी सूरज। देखते रहिए पंजाब केसरी टीवी चंडीगढ़। नमस्कार।